नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि यूपी में SI क्लर्क और SI के पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसके लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, कितना क्वालिफिकेशन चाहिए, कितना पढ़े लिखा होना चाहिए, कितनी आप लोगों को सैलरी दिया जाएगा और, और कब से कब तक आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, अंतिम तिथि क्या होगी और आप लोग इस नोटिफिकेशन को कहां से डाउनलोड कर सकते हो, इस सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोगों को अपना गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना होगा U P P B P B dot G O V dot in और एंटर कर देना है। आप लोगों को सामने ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। आप लोग थर्ड नंबर पे आप लोगों को आ जाना है, सूचना विज्ञप्ति तेईस तीन दो हजार इक्कीस पे, और यहाँ पर क्लिक कर देना है। और आप लोग देख सकते हो जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो उत्तर प्रदेश पुलिस उप निरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती दो हज़ार बीस। दिनांक देख सकते हो आप, मार्च दो हज़ार इक्कीस का है। पद देख लेते हैं, वेतनमान कितना है और कितने पदों पर भर्ती किया जाना है। पुलिस उप निरीक्षक के लिए पे बैंड आप लोग यहां पर पढ़ सकते हो और पे स्केल पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये है। टोटल दो सौ पंचानवे पदों पर भर्ती होना है और बत्तीस पद जो है अलग से। पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक के लिए पे बैंड आप लोग यहां पर देख सकते हो। पे स्केल है उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ। इसमें छः सौ चौबीस पदों पर भर्ती होने वाली है और बीस पदों पर अलग से। पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के लिए पे बैंड आप लोग यहां पर देख सकते हो। पे स्केल है उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ है। इसमें तीन सौ अंठावन पदों पर भर्ती होने वाला है। टोटल आप लोग यहां पर देख सकते हो कितने पदों पर भर्ती होने वाला है। शैक्षणिक योग्यता देख लेते हैं। पुलिस उप निरीक्षक के लिए भारत में विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त समक्ष अर्हता होना चाहिए। आप लोग इस तीनों पदों के लिए जब भी अप्लाई कर सकते हो जब आप लोग ग्रेजुएट हो, अपना ग्रेजुएशन आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया हो और कम से कम आप लोग एक साल का कंप्यूटर कोर्स किया हुआ होना चाहिए, या तो आपने ग्रेजुएशन के समय में आपके सब्जेक्ट में कंप्यूटर कोर्स हो, जब भी आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आयु देख लेते हैं। अभ्यर्थी की आयु 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली हो और 28 वर्ष से अधिक की आयु पूर्ण ना की हो। कहने का मतलब यह है आप लोग अगर 21 वर्ष से 28 वर्ष के बीच में हो तो आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अधिकतम आयु सीमा में छूट आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो। अनुसूचित जाति के लिए पाँच वर्ष है, अनुसूचित जनजाति के लिए पाँच वर्ष है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच वर्ष, भूतपूर्व सैनिक के लिए तीन वर्ष, और उत्तर प्रदेश राज्य कर्मी के लिए पाँच वर्ष है। भर्ती प्रक्रिया के बारे में बात कर लेते हैं। आपका जो एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, तो यहाँ पर आप लोग पढ़ सकते हो। ऐसे अभ्यर्थी जिनके आवेदन सही पाए जाएंगे उनसे 400 अंकों की ऑनलाइन लिखित परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो विषय और अधिकतम अंक है। सामान्य हिंदी और कंप्यूटर ज्ञान 100 अंक का होगा। सामान्य जानकारी समसामयिक विषय 100 अंक का आएगा। संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा ये भी 100 अंक का होगा। मानसिक अभिरुचि परीक्षा, तार्किक परीक्षा ये भी 100 अंक आएगा। टोटल जो है 400 नंबर का होगा। आगे पढ़ते हैं, लिखित परीक्षा में प्रत्येक विषय में 35% अंक लाना अनिवार्य है। आप लोगों को 100 में से जो है 35% अंक लाना अनिवार्य होगा और कुल 40% अंक प्राप्त करने में विफल रहने वाले अभ्यर्थी के लिए पात्र नहीं होंगे। आप लोगों को टोटल जो है 40% अंक प्राप्त करना होगा। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं पुरुष अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक मानक परीक्षण के मानक, ऊंचाई कितना होना चाहिए। सामान्य अन्य पिछड़ा वर्गों और अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सेंटीमीटर होना चाहिए। अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम ऊंचाई एक सौ छप्पन सेंटीमीटर होना चाहिए। सीना आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितना होना चाहिए। सामान्य अन्य पिछड़ा वर्ग अनुसूचित जाति के न्यूनतम सीने का माप जो है सतहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए पर और कम से कम बयासी सेंटीमीटर फुलाने पर। अनुसूचित जातियों के लिए पचहत्तर सेंटीमीटर बिना फुलाए फुलाकर 80 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। न्यूनतम 5 सेंटीमीटर सीने का फुलाव अनिवार्य है। महिला अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक परीक्षण के मानक ऊंचाई होना चाहिए 150 सेंटीमीटर और अनुसूचित जाति के लिए ऊंचाई होनी चाहिए 145 सेंटीमीटर और वजन महिला अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम 40 किलोग्राम होना अनिवार्य है। इसके लिए आप लोग ऑनलाइन कब से आवेदन कर सकते हैं वो देख लेते हैं। पंजीयन आरंभ होने की तिथि है एक पाँच दो हज़ार इक्कीस। पंजीकरण की अंतिम तिथि इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस है। आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस है। तो दोस्तों अभी तक इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू नहीं किया गया है। आवेदन शुल्क देख लेते हैं। इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क चार सौ रुपये है। अर्हताएं देख लेते हैं। भारत का नागरिक होना चाहिए। तो उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है। अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप लोग चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी काम की वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आप लोगों के सवालों का जवाब दे सकें। Thank you for watching this video.